Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप अपने YouTube channel पे 2 स्टेप वेरिफिकेशन को कैसे एक्टिवेट कर सकते हैं। 2 स्टेप वेरिफिकेशन करना आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके दो कारण हैं। एक तो YouTube का नया अपडेट आया है जिसमें अगर आप 2 स्टेप वेरिफिकेशन नहीं करेंगे तो आपका चैनल जो है वो आप मोनेटाइजेशन के लिए भेज ही नहीं पाएंगे, वो एलिजिबल ही नहीं होगा। दूसरा कारण ये है कि सिक्योरिटी पर्पस, अगर आप अपने चैनल के ऊपर 2 स्टेप वेरिफिकेशन करते हैं तो आपका चैनल सेफ हो जाता है, कोई आपकी आईडी में लॉगिन नहीं कर पाएगा, उसे हमेशा 2 स्टेप वेरिफिकेशन के प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा, जिसके लिए उसके पास आपका फ़ोन नंबर होना चाहिए। वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है तो वीडियो को पूरा शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पे हमें अपने YouTube channel पे 2 स्टेप वेरिफिकेशन को एक्टिवेट करने के लिए अपने जो मोबाइल की जो जीमेल की एप्लीकेशन है, जिस जीमेल आईडी से हमने अपना YouTube channel बनाया हुआ है, उसे हमें ओपन कर लेना है। जीमेल अकाउंट को, अपने जीमेल आईडी को, जीमेल एप्लीकेशन को। तो मैंने इसे ओपन कर लिया है। उसके बाद हमें यहाँ पे टॉप राइट कॉर्नर में हमें जो हमारी जीमेल आईडी का आइकन दिखाई दे रहा है प्रोफाइल का, उसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद हमारे सामने इस तरीके से ये ओपन हो जाएगा और हमारी जितनी भी आईडी इसमें लॉगिन होंगी वो सारी यहाँ पे शो होने लग जाएंगी। तो हमें सिंपल जिस जीमेल अकाउंट को 2 स्टेप वेरिफिकेशन बनाना है, जिसमें करना है, जो हमारा YouTube चैनल से अटैच है, उस वाले पे यहाँ पे आप देख सकते हैं वही मेरा सिलेक्टेड है। तो यहाँ पे हम मुझे मैनेज your Google account का ऑप्शन आ रहा है, इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आप देख सकते हैं ये इस तरीके से खुल जाता है। ठीक है, यहाँ पे होम आ गया, पर्सनल इन्फो आ गया, डाटा एंड प्राइवेसी आ गया। तो हमें यहाँ पे फोर्थ जो ऑप्शन है सिक्योरिटी का, हमें इसके अंदर आना है और यहाँ पे हमें स्क्रॉल डाउन करना है। और आप देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे हमारा 2 स्टेप वेरिफिकेशन जो है वो ऑफ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो हमें सिंपल इसके ऊपर क्लिक करना है। यही वाला हमारा जीमेल आईडी है। उसके बाद नेक्स्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना पासवर्ड डालना है। तो मैं यहाँ जल्दी से पासवर्ड डाल देता हूँ। पासवर्ड डालने के बाद आपको नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे नोट नाउ कर देना है। उसके बाद आप देख सकते हैं इस तरीके से हमारे सामने खुल जाता है 2 step verification, protect your account with 2 step verification. यहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं इसमें लिखा भी हुआ है add an extra layer of security, मतलब आपकी सिक्योरिटी में एक्स्ट्रा लेयर ऐड हो जाएगी इससे। तो यहाँ पे नीचे गेट स्टार्टेड का एक ऑप्शन दिखाई देगा आपको, इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपसे फिर से ये पासवर्ड पूछेगा, तो यहाँ पे फिर से मैं पासवर्ड डाल देता हूँ। उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है।
उसके बाद यहाँ पे ये ऑप्शन आ गया use your phone as your second step to sign in, ठीक है। ये this device दिखा रहा है ये मेरा, ठीक है। तो यहाँ पे हम कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर सकते हैं आप, और यहाँ पे शो मोर ऑप्शन भी हैं, तो आप शो मोर ऑप्शन में और भी ऑप्शन दे सकता है ये आपको। तो मैं यूज़ your phone को ही यूज़ करूँगा मैं, ठीक है। तो यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करूँगा। अब यहाँ पे ये हमसे कह रहा है अपना फ़ोन नंबर ऐड करने के लिए, तो ऑटोमेटिक इंडिया सेलेक्ट हो गया। ये जो कंट्री है वो आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेनी है, ठीक है, इस पर क्लिक करके। उसके बाद यहाँ से मैंने इंडिया सेलेक्ट कर लिया है। अब यहाँ पे मुझे नंबर डालना है, तो मैं यहाँ पे जल्दी से अपना मोबाइल नंबर डाल देता हूँ। तो मोबाइल नंबर डालने के बाद यहाँ नीचे हमसे पूछ रहा है how do you want to get codes, मतलब आपको कोड कैसे चाहिए, टेक्स्ट मैसेज, मैसेज के ज़रिए चाहिए या फ़ोन कॉल के ज़रिए चाहिए। तो ये टेक्स्ट मैसेज पहले से सिलेक्ट है तो मैं टेक्स्ट मैसेज ही रहने देता हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पे सेंड पे क्लिक करता हूँ। तो आप देख सकते हैं अब मेरे जो फ़ोन नंबर है उसके ऊपर मैसेज आ चुका है। तो मैं वो वेरिफिकेशन कोड यहाँ पे डाल देता हूँ। मैंने कोड डाल दिया है। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं turn on two step verification, एक बार हमसे फिर से पूछ रहा है ये, ठीक है। तो यहाँ पे टर्न ऑन पे हमें क्लिक कर देना है। टर्निंग ऑन हो रहा है, ये आप देख सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं ये ऑन हो चुका है। अब हमारा जो वेरिफिकेशन है इसको हम बैक आके चेक भी कर सकते हैं। मैं दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पे मैं एक बार फिर से रिफ़्रेश कर लूँगा। तो यहाँ पे सिक्योरिटी में नीचे आप देख सकते हैं अब 2 स्टेप वेरिफिकेशन ये यहाँ पे ऑन दिखा रहा है अब। तो इस तरीके से आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही 2 स्टेप वेरिफिकेशन को एक्टिवेट कर सकते हैं, जिससे भी आपका YouTube Channel अटैच है उस आईडी को आप 2 स्टेप वेरिफिकेशन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अब आपने अच्छे से सीख लिया होगा कि आप किस तरीके से अपने मोबाइल फ़ोन से ही अपने YouTube Channel का 2 स्टेप वेरिफिकेशन एक्टिवेट कर सकते हैं। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी, कोई भी क्वेश्चन है आपके माइंड में, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे एक लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.